मुझा नमस्कार आपने देखना शुरूर बियार जी निउस दिन भर की कुछ हैम और खास ख़बरों के साथ बियार जी निउस रूम में आप सब इका स्वागत है ख़बरों का से सिला शुरू करने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर कोरोना संक्रमन की स्तीती की समिक्षा के लिए केंद्र की टीम बड़ोदा पहुची जिला कलेक्टर से बैठक में बड़ोदा में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या और इलाज की सुईधाओ का लिया गया ब्योरा कोरोना संक्रमन रोक ने पालिका की सक्ती संक्रमन से बचाओ के दिशान निर्देशों का पालन नहीं करती दुकानों को किया गया सील आज से शहर में लगेगा रातरी कर्फ्यू, बस यातायाद पर होगी असर कर्फ्यू के सकती से अमल के लिए पुलिस विभाग मुस्तेद अब देखते हैं खबरे विस्तार से गुजरात में कोरोना की दूसरी लहर शुरू हो गई है और इससे परिस्तिती और ना मिगड़े इस हेतु से राज्य सरकार भी कई ठोस कदम ले रही है आज केंदर से भी तीन सदस्यों की टीम गुजरात दौरे पर आ पहुँची जो सुबह एमदाबाद का दौरा करने के बाद देर शाम बड़ोदा आ पहुँची थी गुजरात में कोरोना के बढ़ते मामलों की गंभिरता को देखते हुए केंदर सरकार से एक टीम गुजराता पहुची है जहां आएमदाबाद का दौरा करने के बाद देर शाम टीम बड़ोदा पहुची गुजरात में कोरोना संक्रमन रोकने की विशेश जिम्मेदारी डॉक्टर S.K. सिंग को दी गई है बड़ोदा में इस टीम के सदस्यों ने जिला कलेक्टर से मीटिंग की थी जिसके बड़ोदा में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या और कोरोना के इलाज की सुईधाओं की जानकारी केंद्र के तीन सदस्यों टीम ने ली थी वहीं ये टीम SSG और गोतरी अस्पताल का भी दोरा करने वाली है आपको बताते गुजरात में कोरोना की दूसरी लहर शुरू हो गई है तब खास करके महानगरो में संक्रमन फैलने से रोकने पर केंद्र और राज्य सरकार लगातार काम कर रही है तब केंद्र से आई टीम गुजरात में कुरोना संक्रमन की स्थिती का ब्यौरा ले रही है और जरूरी सूचनाएं भी प्रशाशन को दे रही है आज से बडोदा में रात्री कर्फ्यू लागू कर दिया जाएगा यानि की रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक आम जनता किसी भी आपातकाल या फिर मेडिकल परिस्तिति के इलावा शहर में बहार नहीं निकल पाएगी रात्री कर्फ्यू के चुस्त अमल के लिए बडोदा शहर पुलिस विभाग की और से भी जरूरी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है कोरोना संक्रमन के बढ़ते मामलों के चलते आज से बडोदा सूरत और राजकोट में रात्री कर्फ्यू लागू किया गया है रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक ये कर्फ्यू रहेगा इस रात्री कर्फ्यू के दोरान मेडिकल और आवशक चीजे और सामानों की आवाजाही को ही इजाज़त दी गई है तब पुलिस विभाग रात्री कर्फ्यू का सक्ती से पालन करवाने मुस्तेद है आज पूरे दिन बड़दा पुलिस विभाग की और से पबलिक एनाउंस्मेंट के जरिये नागरिकों को रात्री कर्फ्यू की जानकारी दी जा रही थी तब रात में भिन जगव पर चेकपॉइंट बनाकर पुलिस कर्मी कोई नागरिक बेवज़ शेहर में बहार ना निकले इस पर निगरानी रखेगी साथ ही में अगर कोई कर्फ्यू के नियमों का उलंगन करेगा तो उस पर जरूरी कानूनी कारेवाही भी की जाएगी इसकी जानकारी आज जॉइन पुलिस कमिशनर चीराग कोराडिया ने दी थी जुदा दो अगराणियों और जुदा दो आशोशेशन ने पुलिस्टेशन लेवले एक मिटिंग राखी ने तेनने पड़ानी समझा पामावावी छे खुबस सुंदर ने सारो सायोग ने अमने प्राप्त थे हो छे लोकों द्वारा ने अशोशेशन द्वारा पंड पु द्वारा अने बीसी प्रिश्री आने सेबी द्वारा पुर्ता प्रमणमों बंदबस राख मामा आवेली छे अने जेन वसर कारे करेते पालं था ये माटे नो अखरण तकेदारी राख मामा आवेली छे अधर वाइसा नोटिफिकेशन चे नोटिफिकेशन नो भंगनों गुनों दाखल थे छे आध जलाराम बापा की 221 मी जन्म जहनती मनाई गए थी बड़ोदाश शेहर के कारेली बाग विस्तार में आए जलाराम मंदिर में आज विशेश पुजन अर्चन किये गए पर कोरोना महमारी के चलते दर्शन आर्थियों को मंदिर परिशर में प्रवेश नहीं दिया गया आध जलाराम बापा की 221 मी जन्म जहनती मनाई जा रही है बड़ोदाश शेहर के कारेली बाग में आए जलाराम मंदिर में बीते 50 सालों से ये परंपरा चली आई है तब इस साल कुरोना महमारी के चलते इस परंपरा को साथगी से मनाया जा रहा है जबकि दर्शन आर्थि लोगों की उपस्तिती में पादुका पुजन समेत के धार्मिक विधी विधान से पुजन अर्चन आज जलाराम मंदिर में किये जा रहे हैं महा परसदे इस आसल बंदरा के लोगों कुरोने महमारी के लिए दरिक सरकार ना नियम अनुसार काम करें हुँ अत्यारे 20-25 वरसे जलारमंदी मा दर्शन करवा आओ छो अत्या सुदिन जलारमंदी नी जल्मा जयनती बहुत सारी ते उजवाती ती कुरोना नी महा मारी कारन सरकार ना नियम प्रमाने नुँ परन करी अन्यागा है वड़ोधा में कुरोना संक्रमेत मरीजों की संख्या बढ़ रही है तब बढ़ोधा महा नगर पाली का भी संक्रमन रोपने के लिए सतर्क नज़रा रही है खंडेराओ मारकेट समेट बड़दा महानगर पालिका ने बार वार्ड विस्तारों में पबलिक एनाउंस्मेंट के जरीए मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग के लिए नागरी को कुछ जागरूत किया बड़दा एमदाबाद राजकोट और सूरच जैसे महानगरों में कोरोना संक्रमन के मरीजों की तादात में इजाफा हुआ है तब बड़दा महानगर पाली का भी नागरी को को भीड़ भड़ वाले इलाकों में मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और हैंज सैनिटाइजेशन के उप्योग के प्रती जागरूत करने लगातार प्रयास कर रही है बड़दा शहर के खंडेराव मार्केट में पबलिक एनाउंस्मेंट सिस्टम से नागरी को को मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग रखने की अपील लगातार की जा रही है जो घरनी बाहर ना निकडे ये पन अंत्यान जरूरी थाई पड़ियुचे परिणा में कॉर्परेशन द्वारा एक कार्येकरम नकी करवा मा आवेची के लोको मा फरी पाजी जागरूता आवे लोको आवस्तु भूले नही अने सोशल डिस्टेंसिंग नो पालन करे जो घर पाज़ाई बारा वर्ण नी अंदर कॉर्परेशन ना बारे बार वर्णी अंदर एक टीम मोकलवा में आवे जो आतोम आमें पड़्लिक प्लेस ली एक पचि ही रेसिडेंस एरिया जोसाईटी एरिया जिए तमा विश्तारा आवरी लिवा से कि जाती मेसेज जे आपना लोकों ने विननती करूँ चूँ का आप जरूर सिवाए घरनी बाहर ना निकड़ो और भीड़ भारवारी जग्याए जाओ तक पोतेज सोसेल डिस्टेंसिंग नो पालन करें फरज्यात घरती मास्ट पेरी निकड़ें और व्यवस्तित मास्ट पेरी निकड़ें उसी तरह ब हैं सेनिटाइजेशन का लगातार पालन करें इस हेतु से जागरूता फेलाई जा रही है खबरो का सिलसिला यूही जारी रहेगा पर उससे पहले लेंगे कमर्शल ब्रेक तो देखते रहिए बियार्जी नियूज बियार्जी ग्रूप जाखते पालन करें तो अवी जाए जागर्जी टार्जी नियूजी जाफ जागरूता टार्जी वाही है यहां से तो कल दोगाराईजी नियूज़ में अजाखते टीज़िक तो कर दो दो झाल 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 ब्रेक के बाद फिर से आप सब का स्वागत है भीड़भर वाली जगव पर पालीका की आज सक्ती नजर आई खंडेराव मार्केट में जिन दुकानदारों ने अवेद अतिक्रमन किये थे उन सभी दुकानों को आज सील किया गया और साथी में कई दुकानों को नोटिस भी जारी की गई जबकि जुर्माना भी परवाया गया बड़दा महानगर पालीका ने खंडेराव मार्केट में आज कारेवाही की थी जिसमें मटके विभाग की चार दुकानों को सील किया गया मार्केट में व्यापार के लिए अवेद अतिकरमन करने के सामने ये कारेवाही की गई थी साथी में कई दुकानों को नौटी समेद 500 रुपे जुर्माना वसूलने की भी कारेवाही की गई दरसल खंडेराव मार्केट में अतिक्रमन से जगे छोटी हो जाती है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पाता है जिसको लेकर पाली का सतर खुई है और खंडेराव मार्केट के अवे दबानों को हटाने का काम भी शुरू किया गया है पालीका की ओर से जिन दुकानों पर कोरोना संक्रमन के दिशा निर्देशो का पालन नहीं किया जा रहा है उसके उपर आज का रिवाही की गई थी वाड नमबर 10 के विस्तार इलोरा पार्क में करीबन 7 दुकानों को आज सील कर दिया गया जहां पर मास्क समय सोशल डिस्टंसिंग और हैन सेनेटाइजेशन जैसे दिशा निर्देशो का अभाव देखने को मिला बड़ोदा महनगर पालीका बड़ोदा में कोरोना संक्रमन रोकने की हर मुनकिन कोशिश में जुटी हुई है तब वर्ड नमबर दस में आज पालीका ने बड़ी कारेवाही की जिसमें जिन दुकानों में कोरोना संक्रमन से बचाओ के निर्देशो का पालन नहीं किया जा रहा था उन सभी दुकानों को आज सील किया गया इलोरा पार्क विस्तार में करीबन साथ जितनी दुकानों को सील किया गया जहां सोशिल डिस्टंसिंग के निशान हैंड सेनेटाइजेशन समित की कोई सुईधाय नहीं थी जबकि जहां ग्राहा कोको संक्रमन से बचाव के ज़रूरी निर्देश नहीं दिये जा रहे थे ऐसी दुकानों पर पालिका ने आज ये कारेवाही की है बड़ोदा में कलेक्टर कारेवाही पर आज सौट सरकीट की घटना सामने आई PWD लाइन में सौट सरकीट से आग लगी थी जैसे ही दमकल विभाग को इसकी जानकारी दी गई दमकल विभाग ने मौके पर पहुँच कर आग पे काबू पाया बड़ोदा जिला कलेक्टर कारेवाही में आज सौट सरकीट की घटना हुई थी जिससे बिजली के लकडे के मिटरों में आग लग गए थी PWD लाइन में ये शौट सरकीट हुआ था जिससे बिजली के तार जल कर खाक हो गए शौट सरकीट और आग लगने की जानकारी तुरंथ ही दमकल विभाग को दी गई जिसके बाद दमकल विभाग के जवानों ने तुरंथ घटना स्तल पे पहुँच कर आग पे काबू पाया था जीबी की टीम भी मौके पर पहुची थी जबकि पुलीस भी भाग भी कलेक्टर का रियलाई पर पहुचा था गनिमत की बाद ये रही थी कि घटना में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है आज से बड़ोदा सूरत और राजकोट में रातरी करफ्यू लागू हो जाएगा जिसकी सीधी असर यातायाद पे पड़ेगी बड़ोदा सेंटरल, स्टी, डेपो की और से जारी बयान के अंदर कहा गया है कि रात को 9 से सुबह 6 बजे तक यातायाद की कोई भी बस बड़ोदा शहर में प्रवेश नहीं करेगी जबकि वो बाइपास ही निकल जाएगी दीवाली के बाद गुजरात में कुरोना मामलों में तेजी देखने को मिली है तबराज ये सरकार ने कुछ कड़े फैसले लेते हुए एमदाबाद में 57 घंटे का कर्फ्यू लगाया जिससे यातायाद की बसो पर इसकी सीधी असर हुई है बड़ोदा से एमदाबाद जाती बसो को बंद कर दिया गया है जबकि एमदाबाद से आगे जाती बसे बाइपास निकल रही है वहीं आथ से बड़ोदा में भी रात को 9 बजे से सुबब 6 बजे तक का रातरी कर्फ्यू लगाया गया है जिससे गुजरात रोड ट्रांसपोर्ट की बसे रात को 9 बजे के बाद बड़ोदा शहर में प्रवेश नहीं करेगी और सीधी बाइपास होकर आगे निकलेगी इस बात की जानकरी याद बड़ोदा के AST सेंटरल बस स्टेशन के प्रबंधन ने दी थी जिला कलेक्टर से बैठक में बड़ोदा में कोरोदा में कोरोदा संक्रमित मरीजों की संख्या और इलाज की सुईधाओ का लिया गया ब्योरा कोरोणा संक्रमन रोक ने पालिका की सक्ती संक्रमन से बचाओ के दिशान निर्देशों का पालन नहीं करती दुकानों को किया गया सील आज से शहर में लगेगा रातरी कर्फ्यू बस यातायात पर होगी असर कर्फ्यू के सक्ती से अमल के लिए पुलिस विभाग मुस्तेद ये थी अब तक की खबरे कल नई खबरों के साथ फिर से उपसित होंगे तब तक बियार जी नियूस की पूरी टीम को इजाज़त दीजे नमस्कार